हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आप लोगों ने ओ माई गॉड 2012 की मूवी देखी होगी। तो दोस्तों, आज हम उसके बारे में बताने वाले नहीं हैं। उसमें कि कांजीलाल मेहता यानी कि Paresh Rawal ने जो भूमिका निभाई थी और उसमें Akshay Kumar जिस किरदार में थे, तो आज दोस्तों यही हम बताने वाले हैं कि उनकी नई मूवी आने वाली है जिसका नाम है ओ माई गॉड 2 और जिसमें शिवा के रूप में आने वाले हैं। पहले ओ माई गॉड को डायरेक्ट किया था उमेश शुक्ला ने और इस बार डायरेक्ट कर रहे हैं अमित रॉय। भले ही दोस्तों ये ओ माई गॉड 2 है, लेकिन उसमें के जितने भी कास्ट थे वो अब नहीं है। इसमें सिर्फ Akshay Kumar हैं, बाकी के एक और हैं जो कि हैं गोविंद नामदेव। 60 करोड़ पर बनेगी ये फिल्म दोस्तों। इसका बजट 60 करोड़ का होगा और ये काफी इंटरेस्टिंग स्टोरी वाली फिल्म होगी। जैसे कि आप लोगों ने देखी थी 2012 की फिल्म ओ माई गॉड, उसी तरीके से इसको भी इंटरेस्टिंग बनाया गया होगा। आने वाली फिल्म का छायांकन संभाला है अमलेंदु चौधरी ने और संपादन संभाला है सुवीर नाथ ने। संगीत डीजे स्ट्रिंग्स हंसराज रघुवंशी द्वारा संभाला जाएगा। यह भारत में रिलीज होगी और यह हिंदी भाषा में रिलीज होगी। इस फिल्म में Akshay Kumar भगवान शिवा के रूप में होंगे, जैसा कि OMG जो 2012 की फिल्म थी उसमें कृष्णा के रूप में आए थे, तो इसमें शिवा के रूप में आने वाले हैं। Kanti Sharan Mridul के रूप में pankaj tripathi होंगे और अरुण गोविल इसमें लॉर्ड रामा होंगे। यामी गौतम कामिनी महेश्वरी के रूप में होंगी और गोविंद नामदेव भी इसमें होंगे। तो बता दें कि पहले इसके लिए अफवाह थी कि यह फिल्म जनवरी 2021 में बनेगी, जिसमें पहले भाग के बाद Akshay Kumar और Paresh Rawal मुख्य भूमिका में लौटेंगे, लेकिन रावल ने इन खबरों का खंडन कर दिया था। जून 2021 में आधा बाद में कुमार अभिनीत एक नई कहानी के साथ OMG की अगली कड़ी की पुष्टि की गई। उसी महीने pankaj tripathi और यामी गौतम को नए कलाकारों के रूप में शामिल किया गया था, जबकि अरुण गोविल नवंबर 2021 में भगवान राम के रूप में शामिल हुए थे। दोस्तों बता दें कि यह फिल्म OMG 2 व्यंग्यात्मक कॉमेडी ड्रामा फिल्म होगी जो अमित राय द्वारा लिखित और निर्देशित होगी। यह एक आध्यात्मिक सीक्वल है जो फिल्म यौन शिक्षा के विषय के इर्द गिर्द घूमती है। फिल्म को 11 अगस्त 2023 को रिलीज किया जाएगा, ऐसा पता चला है। तो दोस्तों भगवान शिवा के रूप में Akshay Kumar की विशेषता वाली फिल्म का फर्स्ट लुक पोस्टर अक्टूबर 2021 में लॉन्च कर दिया गया था। फिल्म का टीजर 11 जुलाई 2023 को जारी कर दिया गया था, जिसे आप लोगों ने देखा ही होगा। तो इसके टीजर से ही समझ गए होंगे कि इसकी इंटरेस्टिंग स्टोरी कैसी होने वाली है। इसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा वाईकॉम 18 स्टूडियो द्वारा, जिसमें अन्य होंगी के पॉप गुड फिल्म्स, वाईकॉम 18 स्टूडियो और विक्रम मोन्टोज, ये सभी इसके निर्माता होंगे। तो दोस्तों भूलिएगा नहीं, 11 अगस्त 2023 जरूर देखिएगा, काफी अच्छी स्टोरी होगी इसकी। तो मिलते हैं अगली जानकारी के साथ अगले वीडियो में। Thank you, thanks for watching.